क्या डायोड सिर्फ रेक्टिफिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है? क्या इसका यही काम है कि हम एक एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट कर लें? नहीं, इसके बहुत सारे काम हैं और बहुत सारे कामों में हम इसको इस्तेमाल भी कर रहे होते हैं। जैसे कि अगर आप कभी बैंक जाते हैं तो आपको अपना टिकट नंबर शो हो रहा होता है। आप एनआईसी बनवाने आते हैं नादरा के मेगा सेंटर, तो वहाँ पे भी आपको अपना टिकट नंबर शो हो रहा होता है। आपके घर में कुछ लाइट्स लगी हुई हैं, क्या उन लाइट्स में भी डायोड हैं? बिल्कुल हैं। तो आप रिमोट चला रहे हैं किसका, टीवी का या एसी का या किसी भी और चीज़ का, वहाँ पे भी डायोड्स हैं। तो ये कौन-कौन से डायोड्स होते हैं? ये कहलाते हैं specially designed P N junction diodes, और इसमें से तीन हमने पढ़ने हैं। सबसे पहला कौन सा है? LED, light emitting diode. दूसरा कौन सा है? फोटो डायोड, और तीसरा है फोटोवोल्टिक सेल। सब में हमारे पास पी एन जंक्शन है और हमने पी एन जंक्शन के बारे में जितनी भी नॉलेज ली है इस आर्टिकल को पढ़ने से पहले, वो बिल्कुल एज इट इज़ ऐसी ही है तमाम चीज़ों में। तो आइए देखते हैं सबसे पहले LED को। लाइट एमिटिंग डायोड्स क्या होते हैं ये नाम से ही पता चल रहा है। लाइट एमिटिंग डायोड्स एक ऐसे डायोड्स जो लाइट एमिट करें। कब करें? देखो भाई कि जैसे ही मैं फॉरवर्ड बायस कंडीशन में कनेक्ट करूंगा एक पी एन जंक्शन को, तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो एन से पी में जाना शुरू हो जाएंगे और करंट प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगा। लेकिन LED में क्या खसूसियत होती है, इसके अंदर जो मटेरियल यूज़ करा जाता है या जो सेमीकंडक्टर यूज़ करा जाता है वो होता है गैलियम आर्सेनाइड या गैलियम आर्सेनाइड फोस्फाइड। और वो करता क्या है कि जब भी एक इलेक्ट्रॉन जंप करता है एन से पी जंक्शन में, तो जब भी वो जंप करेगा तो एक फोटोन एमिट होगा विजिबल लाइट का, ऐसी लाइट जिसको आप देख सकते हैं। तो जब वो लाइट एमिट होगी, विजिबल लाइट होगी जो कि आपको नजर आने वाली होगी, तो आप बोलेंगे ये कौन सा डायोड है, लाइट एमिटिंग डायोड। तो ये इसकी स्पेशलिटी है। मैंने आपको ये बता दिया कि कौन-कौन से सेमीकंडक्टर्स इसमें यूज़ करे जाते हैं। और पिन पॉइंट याद रहे कि यहाँ जब भी फॉरवर्ड बायस कंडीशन में इलेक्ट्रॉन उठ के आ रहा होगा एन से पी पे, ठीक है जी, तो हमेशा जब वो कंबाइंड हो रहा होगा, ये काम हो रहा होगा, तो एक विजिबल लाइट का फोटोन निकलेगा और वो फोटोन आपको नजर आएगा। ये कौन सा डायोड हो जाएगा, लाइट एमिटिंग डायोड।
अब ये हमारे पास नंबर डिस्प्ले करने के लिए भी यूज़ होता है। अगर हम इसकी एरे बना लें तो इसकी एरे बना के हम एक LED बल्ब भी बना सकते हैं। और LED बल्ब के अलावा एक स्मॉल लाइट्स के बजाय थोड़ी लार्ज लाइट्स भी हम इससे बना सकते हैं, जो कि पावर भी कम से कम कंज्यूम करती है और रोशनी भी उतनी ही देती है कि जितनी दूसरी लाइट्स हमें देती है। तो ये थे हमारे पास लाइट एमिटिंग डायोड्स। अब दूसरे पे आ जाते हैं। दूसरा है फोटो डायोड। फोटो क्या? यानी फोटो जब आप कोई भी मोमेंट कैप्चर करते हैं बाय यूजिंग लाइट, फोटो खींचते हो ना, तो लाइट की मदद से वो फोटो जो है वो आपके कैमरे में सेव हो रही होती है। तो फोटो डायोड, अब यहाँ पे क्या मुराद है? फोटो से ले लो लाइट, डायोड से ले लो डायोड। अब होता है क्या है, फोटो डायोड। फोटो डायोड एक ऐसा पीएन जंक्शन डायोड है कि ये ऑपरेट होता है रिवर्स बायस कंडीशन में, ठीक है जी। जैसे ही लाइट इंसिडेंट होती है, जब कोई लाइट इंसिडेंट नहीं हुई हुई, देयर इज नो करंट, कोई करंट नहीं है। कौन सा करंट नहीं है? रिवर्स करंट नहीं है। लेकिन जैसे ही लाइट इंसिडेंट होती है, रिवर्स करंट बढ़ना शुरू होता है। तो इसकी खसूसियत क्या है इस फोटो डायोड की? It is operated in reverse bias mode. और ऑपरेट कब होता है? जैसे ही लाइट पड़ती है तो इसमें रिवर्स करंट बनना शुरू हो जाता है। अब ये ग्राफ बना हुआ आपको नजर आ रहा होगा, देखिए इस ग्राफ को। ये ग्राफ बना हुआ है रिवर्स करंट और इंटेंसिटी ऑफ लाइट के दरमियान, और ये ग्राफ एक लीनियर ग्राफ है, एक स्ट्रेट लाइन है। जैसे जैसे इंटेंसिटी ऑफ लाइट बढ़ती जा रही है, रिवर्स करंट भी बढ़ता जा रहा है। ये एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ है। तो ऑपरेट किस में हो रहा है? रिवर्स बायस कंडीशंस में। और इसका।